सियाडाने स्वास्तनी द्रष्टिये सवथी सारी रुतु मालव मावचे। जेनेलेने तंदूरस्ती बन्दाव माटे आपने वर्सो जुनी परमपरा मुझब सियाडाने रुतु दरम्यान अलक प्रकार्नी वांगियोनों स्वाध मानता होई छे। जेमा अडदिया, खजुरपाक, मेथिपाक, गुंदरपाक, अखरोटपाक, सहित अनेक प्रकार्नी वांगियोनों समावेस थाई छे। परन्तु वदू मात्रामा आ वांगियोनों सेवन करवा थी ते पन एक प्रकारे जेर साबित थाई सके छे। आथी अडदिया सहित नी तमाम वर्षतों ने ताजगी नो एसास करवा माटे अने समगर वरस्त दरम्यान, आपने स्वास्त रहवा माटे, आवी वांगि आरोगवी जोयो परन्तु ते नुदू नीयत मात्रामा आरोगवी जोये। त्यारे केवी वानगी खावी अन्ये केटला प्रम्मानमा खावी त्ये मामले आपने आए जामनगर नी इत्राना निशनात पासे थी जानीगे। मित्रो श्यारा नी रूतु चालू थाईचे आम तो आ रूतुने स्वास्थेप्रत गणवामा आवेचे एननुकारण छे के आया रूतुमा आपड़ो अगनी आपड़ो दाइजेस्टिव पावर कूप सारो होय तो एने ध्याने राखी और आपड़े पोश्ण चम आहार ले आपड़ो शेवन करवानी आ रूतु चे पड़ यह ख्याल राखू जोए कि आपने अनुकूर चे के नहीं गी आने खजूर पन तेरे गणो मार्केट माहतो हो चे प्रेश तो गी आने खजूर नु सेवन कर्लू जोए आमड़ा आ शीजन मा पूर्ता आने प्रचूर मड़ आमड़ानु नियमित चेवन करेत आपने इम्मिनुटी वदे आने चवन प्राष पन लई शकाए तो आपने वर्ष भरनु बढ़ प्राप्त करी शक्ये आउपरांत जे मिलेट्स चे ए पड़ा रूतु मा आपने चेवन करेत तो खुबज स्वास्त्य प्रद मिलेट्सा र पूरी पाड़े चे एटले आरूतु मा आपने आपना अगनीने ध्यानमा राकिये और पोशग्ण सम आहार लई ये राइफ रूट्स बगेरे तो वर्ष भरनी आपने इम्मिनुटी प्राप्त थाई शक्यें